नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। कल हमने आपको एक रैली की खबर दिखाई, महारैली होने वाली है महागठबंधन की सीमांचल इलाके में। हमने आपको बताया कि कैसे सबकी नजर, बीजेपी की भी नजर, महागठबंधन की भी नजर सीमांचल पर है और पूर्णिया में जहां अमित शाह रैली करके गए हैं वहां महागठबंधन रैली करेगा। अब एक दूसरी रैली की खबर हम आपको दिखाने जा रहे हैं, बताने जा रहे हैं और ये रैली प्रियंका गांधी की पटना में होने वाली रैली से जुड़ी हुई खबर है। रैली टल गई है और प्रियंका गांधी की रैली अब पटना में नहीं होगी। राहुल गांधी सीधे अब बोधगया में रैली होंगे, रैली करेंगे। तो ये बड़ी जानकारी। राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा की है देश भर में, बिहार में भी भारत जोड़ो यात्रा हुई, लेकिन राहुल गांधी उसमें शामिल नहीं हुए हैं अब तक। तो अब राहुल गांधी बोधगया में रैली करेंगे, ये जानकारी सामने आ रही है। और पटना में जो रैली होने वाली थी प्रियंका गांधी की, वो रैली अब नहीं होगी। प्रदेश कांग्रेस, बिहार कांग्रेस ने भारत जोड़ो यात्रा के पटना पहुंचने पर प्रियंका गांधी की रैली की घोषणा की थी। दस फरवरी को पटना में तीसरे चरण की यात्रा समाप्त हो रही है और लेकिन रैली नहीं होगी। दरअसल दस फरवरी को पटना में तीसरे चरण की भारत जोड़ो यात्रा समाप्त हो रही है और इसको लेकर इसी अवसर पर रैली होनी थी पटना में प्रियंका गांधी की, जो कि टल गई है, नहीं होगी। और यात्रा के समापन के लिए मात्र पचपन घंटे बचे हैं, पर रैली के लिए गांधी मैदान की बुकिंग नहीं की गई है, जो मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से जानकारी सामने आ रही है। और इससे ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि अब रैली नहीं होगी या तकरीबन तय हो गया है, जहां रैली होनी है गांधी, जिस गांधी मैदान में उसकी बुकिंग ही नहीं की गई है। तो मतलब साफ है कि प्रियंका गांधी की रैली नहीं हो रही है पटना के गांधी मैदान में। पटना में प्रियंका गांधी और बोधगया में राहुल गांधी की रैली तय हुई थी। पांच जनवरी को बांका में राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे तो आए, पर पटना की प्रियंका गांधी की रैली टल गई। अब प्रदेश कांग्रेस बोधगया में राहुल गांधी की रैली में जुट गई है। ऑफिस ऑफ राहुल गांधी से लगातार संपर्क किया जा रहा है। उधर दस फरवरी को पटना में दोपहर डॉक्टर अखिलेश सिंह के नेतृत्व में भारत जोड़ो यात्रा पटना पहुंचेगी। अखिलेश सिंह बिहार के नए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्हीं के नेतृत्व में भारत जोड़ो यात्रा पटना पहुंचेगी और गांधी मूर्ति को माल्यार्पण कर यात्रा पूरी कर लेगी। कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन तेईस पच्चीस फरवरी को रायपुर में होना है। इसको देखते हुए अठारह से बाईस फरवरी के बीच बोधगया में राहुल गांधी की रैली के लिए समय मांगा गया है और राहुल गांधी के समय की प्रतीक्षा में चौथे चरण की यात्रा का रूट भी छोटा कर दिया गया है। अब सत्रह नहीं पंद्रह जिलों से ही बांका से शुरू हुई भारत जोड़ो यात्रा गुजरेगी। अठारह बाईस फरवरी के बीच राहुल गांधी बोधगया आने को तैयार नहीं हुए तो रायपुर राष्ट्रीय अधिवेशन के बाद चौथे चरण की यात्रा होगी।
तो ये जानकारी है, राहुल गांधी की रैली बोधगया में होनी है, लेकिन उसको लेकर भी बहुत कुछ क्लियर नहीं है। अगर राहुल गांधी तैयार नहीं हुए, आ, उनको समय नहीं मिला क्योंकि कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन भी है रायपुर में, तो राहुल गांधी की बोधगया वाली रैली भी टल सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद।